Hello everyone, again welcome to Alok's Physics. आपको Alok's Physics में फिर से welcome है, स्वागत है। होपफुली आप बहुत अच्छा तैयारी कर रहे होंगे। अभी तक हम लोगों ने ELECTROSTATICS का 8 सीरीज कंप्लीट कर दिया है, मतलब 8 पार्ट कंप्लीट कर दिया है। और मैं एक एक पार्ट वाइज आपको बता रहा हूँ, साथ में NUMERICAL भी अटैच कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपने नहीं देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाएँ और पूरा का पूरा अच्छे से पढ़ के आएँ। वैसे नहीं भी पढ़े होंगे तो ये आपको 100% समझ में आएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो आज के सेशन में हम बात करेंगे NUMERICAL problems related to Coulomb's force, Coulomb's law. Coulomb's law का जो नियम था उसके बेसिस पे आज NUMERICAL क्वेश्चंस को डिस्क्राइब करेंगे, ठीक। तो पूरे इंटायर न्यूमेरिकल्स को तो बताना ही पॉसिबल नहीं, मैं कुछ न्यूमेरिकल्स आपको बताता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा लग जाए कि इस टाइप में क्वेश्चंस आपको पढ़ना चाहिए, अगर आप स्टेट लेवल के हैं और सीबीएसई के हैं तो कोई भी, ठीक है। और, और ज़्यादा अगर न्यूमेरिकल्स चाहिए, डिटेल्स में न्यूमेरिकल्स चाहिए तो जाना पड़ेगा किसमें, इसमें जाना पड़ेगा आपको, ठीक है। मैं फोर्स नहीं कर रहा, लेकिन उसमें जाना पड़ेगा क्योंकि उसमें पूरा डिटेल्स में है न्यूमेरिकल्स, क्योंकि वो न्यूमेरिकल्स टच करता है आईआईटी, neet और जेईई को, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन में। जो अपन फर्स्ट क्वेश्चन जो लेंगे वो क्वेश्चन क्या होगा, किसके बेसिस पे होगा, कैसा कैसा होगा, मैं आपको बताता जा रहा हूँ। और जो क्वेश्चंस मैं बताने जा रहा हूँ इसमें मैं कर ये रहा हूँ ना कि अपने हिसाब से जो मुझे लगता है कि ये अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, उस लेवल के क्वेश्चंस को मैंने छाटा हुआ है अपने एक्सपीरियंस बेसिस पे। और इसमें आपको एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, एनसीईआरटी को अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जिन क्वेश्चंस को मैं बता रहा हूँ उससे आपका पूरा एनसीईआरटी कवर हो जाएगा, तो टेंशन मत लें। और विदाउट एनी डिले चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, आप समझें। यहाँ पे बोल रहा है कि यहाँ पे ना एक हीलियम का एटम है, एक क्या हीलियम है, ठीक है, और एक हीलियम है और यहाँ पे एक प्रोटॉन है, वन प्रोटॉन। इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो है 4.0 into ten to the power minus five metre, ten to the five minus five metre. तो आपको बच्चों ये बता, मैं एकदम बेसिक से स्टार्ट करूँ, एकदम छोटे छोटे क्वेश्चन से स्टार्ट करूँ, ठीक है ना। आपको ये बताना है कि इन दोनों के बीच का जो फोर्स होगा वो नेट फोर्स कितना एक्सपीरियंस करेंगे दोनों के दोनों, मतलब अपने को फोर्स ही निकालना है without any delay. Okay, question दिखा, अब आप क्या करें, इसको पॉज करें, बनाने की कोशिश करें, नहीं बनता फिर से स्टार्ट कंटिन्यू करें, लेकिन मैं कंटिन्यू बता दे रहा हूँ। ऐसे कंडीशंस में इसको सॉल्व करने के लिए जो कूलम्ब फोर्स के लिए अपन फार्मूला लगाते हैं one upon four pi epsilon naught zero Q one Q two by होता है आर स्क्वायर, पता है ना। और इसका एक न्यूमेरिक वैल्यू होता है F is equal to nine into ten to the power nine Q one Q two by होगा R square. Q one Q two क्या है, चार्ज वन चार्ज टू, ठीक। तो अब सबसे बड़ी बात यह आती है कि क्यू वन अगर मैं इसको लेता हूँ और क्यू टू अगर इसको लेता हूँ Q1 किसको ले लिया, Q1 इसको ले लिया और Q2 इसको ले लिया, क्लियर। तो Q1 मतलब क्या है, जो हीलियम पे जो चार्ज होंगे वो Q1 होगा। हीलियम पे कितने चार्ज होंगे याद रखना, हीलियम में दो प्रोटॉन्स होते हैं, पॉइंट भी नोटेड, याद रखें आप। हीलियम में कितने होते हैं, दो प्रोटॉन होते हैं, हीलियम के पास दो प्रोटॉन होता है, ठीक है। तो दो प्रोटॉन होता है तो जो Q1 होगा, Q1 का जो वैल्यू होगा दो into one proton, one proton पे वैल्यू कितना होता है one point six into ten to the power minus nineteen, पता है ना, हमने पढ़ा है यार, पीछे पढ़ा। चलो अब Q2 के पे, Q2 तो अकेले ही वन प्रोटॉन है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे one point six into ten to zero minus nineteen लिख लिए। अब इन दोनों का वैल्यूज लाके यहाँ पे पुट कर देंगे, तो F is equal to nine into ten to the power nine, Q one का वैल्यू आएगा two into one point six into ten to the power minus nineteen, Q two का वैल्यू आएगा one point six into ten to the power minus nineteen, और डिनोमिनेटर में इसका क्या चल रहा है four point zero into ten to the power minus five का होल स्क्वायर। मल्टीप्लिकेशन डिवाइडिंग तो आता है ना, आता है ना, नहीं भी आता तो कोई दिक्कत नहीं, इलेवेंथ का बेसिक स्टार्ट हो रहा है, वहाँ तो मैं सिखाने वाला हूँ बहुत सारा ट्रिक्स है ना। तो अब देखें क्या होगा, एफ सबसे पहले nine into two into one point six, अभी वन पॉइंट सिक्स, फिर वन पॉइंट सिक्स, फिर क्या करूँगा ten to the power nine minus nineteen minus nineteen. Are you getting my point? Very easy, बहुत आसान। सबसे पहले अब जब इसका स्क्वायर करूंगा तो it become sixteen, क्योंकि फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, फिर फाइव टू जा ten, ten to the power minus ten. अगर यहाँ से मैं एक पॉइंट हटाया तो मुझे नीचे मुझे टेन लिखना पड़ेगा, यहाँ से भी एक पॉइंट हटाया तो मुझे फिर से क्या लिखना पड़ेगा, टेन लिखना पड़ेगा। ये सिक्सटीन, इस सिक्सटीन को क्या कर दिया, कैंसिल, और ये कितना हो गया, ये वन वन टू हो गया। तो F is equal to nine into two into sixteen, और ऊपर क्या बचा बच्चों, ये हो जाएगा ten minus ten minus twenty nine, ये ऊपर जाएगा प्लस टेन, ये ऊपर जाएगा माइनस वन, ये ऊपर जाएगा माइनस वन। मेरी बात समझ में आ गया होगा आपको, ठीक। अब <clears throat> नाइन टू या थर्टी टू है, इसको इससे कर दो, कितना हो जाएगा थर्टी टू, सिक्सटीन टू जा thirty two, nine into thirty two, और यहाँ पे जो वैल्यूज़ आया है, यहाँ पे जो वैल्यूज़ आया है वो कितना आ जाएगा, माइनस थर्टी हो जाएगा, थर्टी में से जाएगा ट्वेंटी, तो बचा माइनस ट्वेंटी वन, ठीक। तो नाइन टू ज़ा एट्टीन, कैरी वन, Ten to zero minus twenty one newton. Hopefully आपको आ गया होगा। नहीं आया क्या? टेंशन है, NUMERICAL में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं बेसिक अगर पढ़े तो आपसे NUMERICAL बनना ही चाहिए। फटाक से नोट करें इसको, अच्छे से नोट कर लें, फिर धीरे धीरे लेवल हाई करते हुए एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चन मैंने कवर कर रखा है, ठीक है, जल्दी से नोट करें। ओके, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये अलग अलग तरीके से पूछा हुआ है, हर बार एक क्वेश्चन अलग अलग पूछा हुआ है, तो हर बार से आपसे बनेगा ये क्वेश्चन। कि क्वेश्चन क्या है, कई बार चार्ज दे देता है, कई बार डिस्टेंस एक्स दे देगा, वाई दे देगा, कॉन्सेप्चुअल भी रहेगा और मतलब कॉन्सेप्चुअल मतलब एक्स वाई जेड के फॉर्म में भी दे देगा और डायरेक्ट न्यूमेरिक वैल्यू भी दे देगा कि इन दोनों के बीच का डिस्टेंस इतना इतना। लेकिन ये स्टेट बोर्ड के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अगर सीबीएसई में वगैरह में जब भी देता तो कॉन्सेप्चुअल बेस्ड बना देता है इसको। तो देखें क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन ये है कि अगर यहाँ पे प्लस नाइन ई है और यहाँ पे प्लस नाइन ई है और यहाँ पे प्लस ई है, ये दो चार्जेस हैं और प्लेस्ड हैं एक दूसरे से एट मीटर के डिस्टेंस पे। क्या क्या चल रहा है? कुछ नहीं है, कुछ स्पेशल नहीं है। दो चार्जेस है प्लस नाइन ई और ई, और दोनों के दोनों चार्जेस कैसे प्लेस्ड हैं? दोनों के दोनों चार्जेस जो है एक दूसरे से एट मीटर के डिस्टेंस में प्लेस्ड है, ठीक। जब एट मीटर के डिस्टेंस में प्लेस्ड है तो हमको क्या निकालना है? हमको इन दोनों के बीच में एक चार्ज को ला के रखना है। मतलब एक चार्ज आप कहीं पे भी ला के रखो। मतलब क्वेश्चन आपको ये बोल रहा है कि दो एक नाइन ई का चार्ज है और एक ई चार्ज है, दोनों पॉजिटिव चार्ज है, रिपल्टिव फोर्स है, प्रतिकर्षण लगेगा, चलो ठीक है, लेकिन इनके बीच में किस जगह पे एक चार्ज क्यू है ला के रख दूं कि वो इससे भी उतने ही फोर्स एक्सपीरियंस करेगा, इससे भी एक उतने ही फोर्स एक्सपीरियंस करेगा। मतलब नाइन ई के साथ जो बल लगेगा वो ई के साथ जो बल लगेगा, दोनों ही बल संतुलन की अवस्था में होंगे, तो उसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम पोजीशन। और इक्विलिब्रियम को मैं मान लिया यहाँ पे, यहाँ पे एक क्यू चार्ज रखती है, ठीक है। क्यू चार्ज को रखने के बाद इससे जो फोर्स लगेगा और इससे जो फोर्स लगेगा वो सेम होना चाहिए। मतलब ये किस कंडीशंस में है, वो वो इक्विलिब्रियम कंडीशंस में, मतलब सम क्या बोलते हैं, समतुल्य, समतुल्य बोल सकते हैं, समतुल्य। वो इक्विलिब्रियम कंडीशन में या समान बल का अनुभव कर रहा हो, ऐसे स्थिति में है। तो आपको बताना ये है कि इस पहले बल के साथ दूरी और दूसरे पहले आवेश के साथ इसकी दूरी और दूसरे आवेश के साथ इसकी दूरी कितनी होगी। ट्राई करेंगे आप? नहीं करेंगे तो पॉज करके एक बार ट्राई कर लें, और फिर मैं तो कंटिन्यू बता देता हूँ, इससे आपका भी टाइम बचेगा। तो देखो ऐसे कंडीशंस में ना आप हमेशा क्या मान लेना, एक्स मान लेना यहाँ से यहाँ तक का। अगर ये एक्स है तो बच्चों ये कितना हो जाएगा, एट माइनस एक्स, पूछोगे इसे, ये एट है, आधा अगर एक्स है थोड़ा सा तो जो बचा हुआ वो कितना होगा, एट माइनस एक्स हो जाएगा, तो एट माइनस एक्स हो गया। अब मैं निकालूंगा फोर्स बिटवीन इन दोनों के बीच, तो अपन लिखेंगे force act between plus nine E and Q, ठीक है। आप लिखेंगे, क्या लिखेंगे, प्लस नाइन ई व क्यू के बीच, बीच लगने वाला बल, कितना फोर्स लग रहा है। तो कितना फोर्स लग रहा है कैसे निकालेंगे, आप निकालेंगे उसको एफ वन ले लेना। तो फार्मूला तो पता है ना, one upon four pi epsilon naught Q one Q two by क्या होगा, आर स्क्वायर। तो बच्चों एफ वन का जो वैल्यू था इसको तो अपन nine into ten to nine भी लिख सकते हैं और जैसे का वैसे भी लिख सकते हैं। क्यू वन का वैल्यू यहाँ पे क्या मेंशन है, नाइन ई, क्यू टू का वैल्यू यहाँ पे क्या मेंशन है, क्यू, डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक का एक्स स्क्वायर। आ गया ना बच्चों, यहाँ तक तो एकदम आसान था, कोई टेंशन ही नहीं था। अब हम निकालेंगे इन दोनों के बीच लगने वाला बल, ठीक। तो यहाँ पे लिखेंगे again, again force act between Q and plus E, Q charge and plus E charge, ठीक। यहाँ पे क्या लिखेंगे, Q व E प्लस E के बीच लगने वाला बल, ठीक है ना। बल का फॉर्मूला तो पता है, डायरेक्ट डायरेक्ट रख लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, फोर्स टू वन अपॉन, नहीं लिखता मैं, डायरेक्ट इसी को लिख लेता हूँ, टाइम बचेगा यार, है ना। Nine into ten to the power nine, Q one, Q one के जगह पे क्या चल रहा है फोर्स क्यू, क्यू टू के जगह पे क्या चल रहा है ई, और ये आर यहाँ से तक का डिस्टेंस कितना चल रहा है एट माइनस एक्स का होल स्क्वायर। नहीं आया क्या बच्चों, इससे आसान और क्या होगा। ये तो सिंपल सिंपल क्वेश्चन बता रहा हूँ स्टेट लेवल पे, है ना। इसी को मैं लिंक कर दूंगा आपको जेई, जेई के लेवल पे। तो अब ये फोर्स टू आ गया। अब इन दोनों force according to questions, according to question, प्रश्न के अनुसार, प्रश्न के अनुसार, जो क्वेश्चन के अनुसार वो क्या बोल रहा है कि इस यहाँ पे जो फोर्स एक्ट होगा और यहाँ पे जो फोर्स एक्ट होगा in the condition of equilibrium, ठीक है, संतुलितता की स्थिति में दोनों फोर्स क्या होगा, सेम होगा। कैसे, मैं खड़ा हूँ, इधर एक फोर्स लग रहा था, इधर एक लग रहा था, कि दो बैलेंस कंडीशंस में हूँ, संतुलन की अवस्था में हूँ। संतुलन की अवस्था में मतलब इक्विलिब्रियम कंडीशन में जो दोनों फोर्स लग रहा होगा, दोनों फोर्स आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो इसीलिए क्या कर दिया, उसको इक्वल ले लिया। पॉइंट आ गया ना समझ में। छोटी छोटी बातें आपको क्लिक करनी चाहिए। ये वैल्यू को ला कर रख दो यहाँ पे, तो क्या था value, nine into ten to the power nine, फिर यहाँ पे बचा नाइन ई, cube, और यहाँ पे क्या चल रहा है एक्स स्क्वायर, यहाँ पे क्या चल रहा है nine into ten to the power nine cube E eight minus x का होल स्क्वायर। मैंने देखा कि काफ़ी बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। क्या कंफ्यूजन रहता है पता है कि बोलेंगे कि सर यहाँ तो प्लस दिया है, प्लस लिखेंगे नहीं है, सर माइनस देगा तो क्या लिखेंगे, माइनस लिखेंगे, नहीं लिखेंगे भैया। आपको चूज ये करना है कि जिस जिस क्वांटिटी को आप काउंट कर रहे हो वो वेक्टर है कि स्केलर है। बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स बता रहा हूँ, दिमाग में बैठा लें आप। कभी भी अगर ये वेक्टर होगा तो क्वांटिटी के साइन पे डिपेंड नहीं करेगा, जो भी क्वांटिटी आप यूज कर रहे होंगे उसके साइन पे डिपेंड नहीं करेगा, पहले पॉइंट। दूसरी पॉइंट याद रखें, अगर ये स्केलर होता, क्या होता, स्केलर होता तो मैं यहाँ पे जरूर साइन कन्वेंशन यूज करता, मतलब प्लस है तो प्लस, माइनस है तो माइनस, ठीक है। आगे क्वेश्चन में पढ़ेंगे अपन अभी, देखें तो ये ये कट गया, क्यू ने क्यू को काट दिया, ई ने ई को काट दिया, तो बचा क्या, nine by x square one upon eight minus x का होल स्क्वायर। जैसे सॉल्व करना वैसे करो, तो मैं इसको इधर लेके चला जा रहा हूँ, नाइन यहाँ पे होगा x square, eight minus x का whole square, nine x eight minus x का होल स्क्वायर, दोनों का स्क्वायर एक साथ ले लिया, इसको हटाओगे तो plus minus root nine x eight minus x, तो यहाँ पे क्या हो गया थ्री, थ्री होगा ना, फिर क्या होगा eight, sorry x minus eight, cross multiply three eight minus x x eight three से ट्वेंटी फोर, फिर आएगा थ्री एक्स एक्स, जब इधर आ जाएगा ट्वेंटी फोर प्लस क्या हो जाएगा three x plus x twenty four कितना हो जाएगा फोर एक्स, काट दिए तो x is equal to six, कितना हो गया सिक्स, मतलब यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होगा सिक्स होगा, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होगा टू होगा। होपफुली इस क्वेश्चन में आपको समझ में आ गया। आपको लग रहा होगा सर क्या फालतू टाइम पास कर रहे हो छोटे छोटे क्वेश्चन बता के, भैया छोटे छोटे सीखोगे तभी तो बड़ा बड़ा सॉल्व करोगे, तो हेजिटेट होने की जरूरत नहीं है, ठीक। धीरे धीरे से ऐसे ऐसे ले क्वेश्चन पे लेके चला जाऊंगा ना, पता भी नहीं चलेगा आप इतने बड़े बड़े क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, ठीक है। कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जो आपके रिसेंटली iit-jee neet वगैरह में किसी में ना किसी में पूछा होगा, ठीक है, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, तो पॉज करके फिर से पढ़ लें इसको, ठीक। ओके, जो अब क्वेश्चन है ये भी बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन है, समझने की कोशिश कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, यहाँ पे एक बॉल है, यहाँ पे एक क्या ए बॉल, क्या यहाँ पे एक बॉल है, इस बॉल का जो मास है ना वो एट ग्राम है, ठीक है, और इस पे जो चार्ज है अपन ले लेते हैं five into ten to the power minus eight coulomb, ठीक है, five into ten to minus eight coulomb. यार कूलम को इतना छोटे क्वांटिटी से क्यों लिया, टेन टू माइनस एट, याद है ना क्यों, पता है ना, coulomb is a very large quantity, हमने बेसिक में पढ़ा, नहीं पढ़े तो जाओ डिस्क्रिप्शन में ढूंढो उसको। चलो ये हो गया, इसको अपन फ्रीली सस्पेंड कर रहे हैं तो ये आ रहा है, जैसे अपन किसी बॉल को छोड़ेंगे तो नीचे आएगा ना, तो वो आ रहा, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि वो हवा में लटके, जादू दिखाना मुझे, मतलब ऐसे बॉल आ रहा है तो मैं कुछ ऐसा कर दूं कि बॉल हवा में ही रहे कुछ देरी पर। उससे लिए क्या करना पड़ेगा, ये पॉजिटिव चार्ज है तो यहाँ पे आपको एक और ऑब्जेक्ट लाना पड़ेगा जिसपे कुछ अमाउंट का चार्ज होगा, इससे वो पाँच सेंटीमीटर के दूर तक आए और रुक जाना चाहिए। कितने सेंटीमीटर तक के दूर में आना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर तक की दूरी में आके रुक जाना चाहिए। समझ में आया? क्वेश्चन सिंपल है। एक ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्ट का जो मास है वो है एट ग्राम और उस ऑब्जेक्ट पे जो चार्ज है five into ten to the power minus eight coulomb का चार्ज है, उसको मैं फ्रीली सस्पेंडेड कर रहा हूँ, मुक्त अवस्था में छोड़ रहा हूँ, तो कहाँ आएगा, नीचे आएगा ना, तो नीचे आ रहा है। तो अब नीचे आने से ना ठीक पाँच सेंटीमीटर दूर मुझे एक चार्ज लाना है, ठीक है, उस चार्ज को किस कैरेक्टर का लाना है, मतलब पॉजिटिव लाना है कि नेगेटिव लाना है, धन आवेश लाना है कि ऋण आवेश लाना है, और कितने अमाउंट का चार्ज लाना है, कितने मात्रा के आवेश लाना है कि पाँच सेंटीमीटर दूरी उसको रोक दे। ठीक है, समझ में आ गया ना क्वेश्चन। तो आपको मोरल ऑफ द स्टोरी क्या निकालना है, अगर वो Q1 है तो आपको Q2 कैलकुलेट करना है। ठीक, तो ट्राई करें आप, फिर मैं बताता हूँ, बताऊँ। चलिए, बहुत आसान है। जब भी ऐसा केस होता है ना बच्चों, सबसे पहले इस बॉल की अगर बात करें तो इसमें एफबीडी निकालो। सुने वर्ड एफबीडी नहीं जानते मैकेनिक्स, मेरा इलेवेंथ का कोर्स आने वाला है, हो सकता है आजकल में इलेवेंथ का पूरी क्लासेस स्टार्ट हो जाए, तो आप जो बच्चे आपके छोटे भाई बहन हैं, आपके दोस्त हैं, जो भी इलेवेंथ की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बिल्कुल कनेक्ट कर रहे हैं, बहुत स्मूथली स्टार्ट करने वाला हूँ और बहुत हाई लेवल तक लेके जाने वाला हूँ। ठीक, तो होगा क्या कि अगर इसका वेट देखेंगे ना तो वेट कहाँ आएगा नीचे, वो होगा एम जी। इन दोनों के कारण जो रिपल्सिव फोर्स होगा वो क्या होगा, बाहर होगा, वो फोर्स में ले लिया एफ, वो फोर्स होगा nine into ten to the power nine और साथ में क्या होगा Q one Q two by होगा आर स्क्वायर, ये वाला जो फोर्स। तो अब ये दोनों क्या होंगे, ये वहीं रुक जा रहा, मतलब इक्विलिब्रियम कंडीशन से, मतलब ये दोनों आपस में क्या होंगे, बैलेंस हो जाएंगे, मतलब उसका वेट उसको क्या कर दे रहा, बैलेंस कर दे रहा। तो उस कंडीशंस में जो mg है वो बराबर हो जाएगा, मतलब F बराबर होगा W के, तो mg बराबर होगा nine into ten to the power nine Q one Q two by होगा आर स्क्वायर। एम का मतलब आठ ग्राम है बच्चों, ध्यान रखना, सबको एस आई फॉर्म में लाके आपको सॉल्व करना है। तो एट ग्राम को किलोग्राम में चेंज करने के लिए दस की घात माइनस तीन के जी, जानते हैं आप, चेंज करना आता है, नहीं आता तब भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इलेवेंथ क्लास मेरा स्टार्ट होने वाला। बेसिक से देखिए, स्टार्टिंग का तो मैं सजेस्ट करूंगा स्टार्टिंग का जो दस, आठ दस लेक्चर होगा ना, वो 12th वालों को भी देखनी चाहिए, आपका बेसिक स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है। तो कितना हो गया माइनस, तो इसकी जगह पे क्या लिखूंगा, eight into ten to the power minus three K G. G जो है वो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, क्या ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, मतलब हिंदी में बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, गुरुत्वीय त्वरण, ठीक। तो इसका वैल्यू मैं क्या लिखूंगा, टेन रख लेते हैं, अप्रोक्सीमेशन वैल्यूज है, nine, ten to the power nine. Q one charge कितना था इस पे, five into ten to the power minus eight. Q two calculate करना है, distance between them the two charges, दोनों आवेशों के बीच की दूरी पाँच, लेकिन बच्चा इसमें सेंटीमीटर में दिया, हमेशा मीटर में चेंज करना है, तो सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करने के लिए टू से टेन टू माइनस टू से मल्टीप्लाइड, तो ये हो गया five into ten to the power minus two metre का होल स्क्वायर। नहीं आया, आ गया ना। चलो अब क्या करते हैं, मुझे क्यू टू निकालना है। क्यू टू निकालने के लिए पूरा टर्म्स इधर आएगा, eight into ten to minus three into ten, और ये इधर आ जाएगा फाइव फाइव ज़ा twenty five, ten to zero minus thirty minus four, और एक पूरा क्वान्टिटी इसके डिनोमिनेटर में आ जाएगा nine into ten to the power nine five ten to the power minus eight. Q two solve करना तो आता है ना आप लोगों को, सॉल्व करना आता है ना। सॉल्व जब करोगे तो इसका आएगा four point three six ten to zero minus seven coulomb. Multiplication है, कैलकुलेशन है, कर तो लेंगे ना आप कैलकुलेशन। तो होपफुली ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक। अगर आ गया होगा तो चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पे, फटाक से नोट कर लें इसको भी आप। होपफुली इससे पहले क्वेश्चन आपको पूरा क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब मैं थोड़े से लेवल को थोड़ा सा बनाता हूँ, आप सोच सकते हैं किस तरह के क्वेश्चन में पूछता है, ठीक है। तो देखिए अब जो क्वेश्चन है वो ये बोल रहा है तीन आइडेंटिकल मेटल स्फीयर है, ये क्या है, आइडेंटिकल मेटल स्फीयर, मतलब ये भी आइडेंटिकल मेटल स्फीयर है, ये भी आइडेंटिकल मेटल स्फीयर है, एक और भी आइडेंटिकल मेटल स्फीयर है, ये ऐसा कहीं बाहर रखा हुआ है जो दोनों से कांटेक्ट में नहीं है, ठीक है। आइडेंटिकल का मतलब एक समान धातु के गोले, क्या बोलते हैं इसको, एक समान धातु के गोले, ठीक है, एक समान धातु के गोले, ठीक है। बड़ा मजेदार क्वेश्चन, आप इसको समझने की कोशिश करना, बड़ा मजा आने वाला है इस क्वेश्चन में आपको, ठीक है। ये एक ही क्वेश्चन बहुत सारे कॉन्सेप्ट को इजीली क्लियर कर देगा। तो देखें कैसे, तो क्या बोलता है, तीन आइडेंटिकल स्फीयर मेटल स्फीयर है ए बी और सी। जो सी है वो ए और बी जो है वो चार्ज्ड है, ए और बी क्या है, चार्ज्ड है, ठीक है, मतलब आवेशित है।
आवेशित हैं, और ये जो है वो अनचार्ज्ड है। अनचार्ज्ड है मतलब अनावेशित है, अनावेशित। क्वेश्चन अभी तक क्या बोल रहा हूं मैं? मैं ये बोल रहा हूं कि तीन आइडेंटिकल बॉल्स हैं, तीन आइडेंटिकल स्फेरिकल मतलब स्पेयर स्फेरिकल मेटल है, मतलब मेटल के बने हुए तीन ठो गोले हैं, ठीक, और तीनों का आकार एक जैसा है। लेकिन क्वेश्चन ये बोल रहा है कि तीन अगर है तो उनमें से जो दो ए और बी है दोनों चार्ज्ड है, ए और बी दोनों चार्ज्ड है। आपको लग रहा होगा कि सर आप ये गोला वोला बना के क्यों समझा रहे हैं, इतने सालों का एक्सपीरियंस है, मैं आपको बता रहा हूँ, आप पहली बार ही ना NUMERICAL बना रहे होंगे या दूसरी बार NUMERICAL बना रहे होंगे, इतने सालों का एक्सपीरियंस है। मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है कि आपको कभी भी NUMERICAL से डरना नहीं चाहिए, और NUMERICAL तभी आपका बनेगा जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, पहला चीज़। दूसरा चीज़, NUMERICAL बनाने के एक और आसान तरीका बताऊं कि कैसे भी क्वेश्चन आए आप उसके ना डायग्राम ड्रॉ कीजिए, डायग्राम बेसिस पे समझने की कोशिश कीजिए। मैंने अपने पूरे iit neet की जो पूरा कोर्स का डिज़ाइन मैंने इसी के बिहाफ पे किया हुआ है, ठीक है ना। आप पूरा मेरे देखेंगे तो मैक्सिमम क्वेश्चंस को मैं डायग्राम बेस्ड ही आपसे बात करता हूँ। मैं कॉन्सेप्चुअली ऐसा नहीं कि खड़े हो गया और मैं क्वेश्चन रीड कर दे रहा हूँ, मैं बोलूँगा बच्चों इस क्वेश्चन को बनाओ, ये सिस्टम ही नहीं है, अपना स्टाइल नहीं है ये। अपना स्टाइल क्या है कि हम आपको डायग्राम बनाएंगे, समझा देंगे क्वेश्चन, ताकि क्वेश्चन जब भी आप पढ़ें तो खुद ब खुद आपका माइंड क्लिक करना चाहिए, ठीक है। खुद ब खुद आपका माइंड इस चीज़ को अप्रोच करना चाहिए कि क्वेश्चन कैसा बनेगा। उसके लिए क्या जरूरी है कि आपको सिस्टम समझना, किसी भी चीज़ को समझना बहुत जरूरी है, ठीक। तो यहाँ पे क्या आप कह रहा है कि यहाँ पे तीन आइडेंटिकल बॉल्स हैं, मतलब स्फीयर है, मेटलिक स्फीयर है, चलो बहुत अच्छी बात है, तीनों मैंने ले लिया। तीनों लेने के बाद हम ये देख रहे हैं कि जो ए और बी है वो चार्ज्ड है, लेकिन सी जो है चार्ज नहीं है। जब ये दोनों चार्ज्ड है तो इन दोनों को कुछ डिस्टेंस पे रखा गया है, इन दोनों को कुछ डिस्टेंस पे रखा गया, और डिस्टेंस कितना भी होगा, तो इस स्थिति में इन पे जो बल लग रहा है, जो फोर्स लग रहा है दोनों के बीच में, वो five into ten to the sorry two into ten to the power five minus five या फाइव प्लस फाइव ही ले लेना, न्यूटन का फोर्स लग रहा है, ठीक। ये इतना फोर्स एक्सपीरियंस करा इन दोनों के बीच। मेरी बात समझ में आ गई होगी यहाँ तक। अब क्वेश्चन क्या है फिर, क्वेश्चन ही क्या, मैं तो अभी तक क्वेश्चन ही समझा रहा हूँ आपको कि तीन आइडेंटिकल बॉल्स हैं, तीन आइडेंटिकल बॉल्स हैं जिनमें से दो आइडेंटिकल बॉल्स ए और बी चार्ज है, सी चार्ज नहीं है, क्लियर। जब दोनों को कुछ एक सर्टेन डिस्टेंस पे रखते हैं, दोनों को चार्ज है, अब दोनों को एक फिक्स डिस्टेंस पे एक समा है, एक नियत दूरी पे रखते हैं, तो दोनों के बीच में एक बल लगता है, उस बल का मान दो गुणी दस की घात पाँच है, two into ten to the power five, ठीक। यहाँ तक क्लियर। यहाँ तक कहानी में कोई ट्विस्ट नहीं आया था, अब कहानी में ट्विस्ट आएगा, मैं आपको बनाने का मौका दूंगा, आप बनाइएगा जरूर। लेकिन अब कहानी में ट्विस्ट है कि इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कुछ भी हो सकता है, वो आप ले लेना। अब कहानी में ट्विस्ट है, फर्स्ट केस में इन्होंने इतना बता दिया, सेकंड केस में इन्होंने बताया कि जो बॉल ए है ना, ए जो भी चार्ज होगा, सी को इससे लाके टच करके रखो आप, सी को इसके पास क्या करो, लाके टच करके रख दो, ठीक। बी को हिलाना नहीं है ना, ए को हिलाना, सी को उठा के लाना किसके पास, ए के पास, और टच करके रख देना, ठीक। बात क्लियर। अब टच करके रखने के बाद थोड़े देर के बाद आपको यहां से हटाना है, हटा देना है। हटा के क्या करना है, ये ए है, ये बी है, ये क्या है, बी, और सी को इसके बीच में कहीं पे लाके रखना है, एग्जैक्ट बीच पे लगा के रखना है। तो स्थिति में जो सी है वो कुल नेट कितना फोर्स एक्सपीरियंस करेगा, क्वेश्चन ये है। सिंपल। फिर से तीन आइडेंटिकल बॉल मतलब तीन एक समान बॉल, मेरी बता रही ना समझ में, रेस्पॉन्ड कीजिएगा, और समझ में आ रही तो लाइक तो जरूर कीजिएगा। तीन एक समान बॉल, बॉल मतलब गोले, धातु के गोले, जिनमें से एक गोला अनावेशित है सी, जबकि ए और बी क्या आवेशित हैं, और दोनों आवेशित हैं तो दोनों को एक नियत दूरी पर रखा गया है। जब दोनों को एक नियत दूरी, एक फिक्स डिस्टेंस पर रखें तो दोनों के बीच में एक फोर्स लग रहा है। दोनों के बीच में जो फोर्स लग रहा है वो एफ इज इक्वल टू क्या था, two into ten to five newton था। अब क्या कर रहे हैं, अब ये कर रहे हैं कि अब दोनों को हिलाए नहीं, उस डिस्टेंस को मेंटेन करते हुए जो सी था उसको ला के ए से टच कर दिए, जो सी था उसको एक से ला के क्या कर दिए, टच कर दिए। टच करने के बाद थोड़ी देर के बाद, टच करने के थोड़ी देर के बाद अब क्या करते हैं, इन्हीं सी को उठा के जब टच होगा तो इन्हीं के बीच कहीं पे ला के रख देते हैं, कहीं पे मतलब एग्जैक्ट सेंटर पे ला के रख देते हैं, ठीक है। तो इस स्थिति में सी एक बल का अनुभव करेगा। क्यों? पहले तो अनावेशित था, लेकिन जब ए से टच किए तो वो आवेशित हुआ होगा। आवेशित होने के कारण जब दोनों के बीच में लगेंगे तो ए भी इस पे बल लगाएगा और बी भी इस पे बल लगाएगा। तो आपको निकालना है कि सी कुल कितने बल का अनुभव करता होगा। देखिए एक सिंपल सा क्वेश्चन था, मैंने कितना टाइम लगा उसको समझाने के लिए। यही वो तरीका है जिससे आपका NUMERICAL बहुत फार बेटर हो जाएगा, ठीक है। यही वो तरीका है जिससे आपका NUMERICAL बहुत अच्छा हो जाएगा। होपफुली आपको NUMERICAL समझ में आ गया। अब मैं आप इसको पॉज कीजिए और ट्राई कीजिए, नहीं बनता तो फिर मैं आपको बता ही तो रहा हूँ, ठीक है। ओके, चलें देखें फिर तो होगा क्या। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ए और बी पे कितना बल लग रहा है। मान लिया जाए कि ए पे क्यू आवेश है तो बी पे भी क्या होगा, क्यू आवेश होगा। कैसे पता चला ए पे आवेश क्यू है तो बी पे भी आवेश क्यू होगा? इसका कारण ये है कि ये आइडेंटिकल मेटल स्फीयर है, ये इसका चार्ज होने की कैपेसिटी होगी, एक फिक्स चार्जिंग तक ये चार्ज होगा। तो ये मान लिया जाएगा कि दोनों अगर आइडेंटिकल, जब भी आपके क्वेश्चन में बोलेगा क्लिक कर लेना माइंड में, जब भी आइडेंटिकल बोलेगा ना तो मान लेना कि दोनों में चार्ज की क्वांटिटी क्या सेम है। तो इसीलिए अपन इसको क्यू ले लिए, दूसरे को क्यू ले लिए, और इनके बीच का जो डिस्टेंस है उसको मैं ये मान लेता हूँ कि स्मॉल are है, ये मुझे मान के चलना पड़ेगा, ठीक। तो इस स्थिति में इन दोनों पे लगने वाला बल कितना होगा, तो फोर्स यहीं पे लिख दे रहे हैं, यहाँ पे लिख दे रहे हैं, आपको ज़्यादा आसानी समझ में आ जाएगा। Force on A B, A B के बीच लगने वाला बल, तो ये था nine into ten to the power nine, Q Q distance between them R square.
ये आ गया, ये बल है। लेकिन इतने के लिए जो बल लग रहा है उसका मान कितना था, दो गुणी दस की घात पाँच, नौ गुणी दस की घात नौ, Q Q Q square by हो गया आर स्क्वायर। मतलब अब के बाद कभी भी ये दिखा तो उसके जगह पे इसको लिख लूंगा। अभी यहीं तक समझ के छोड़ देंगे आप। अब आगे चलिए, अब सोचिए ए पे कितना आवेश था पहले, क्यू आवेश था, क्यू आवेश था ना, लेकिन ए के साथ कौन सट के आ गया, सी आ गया। तो याद रखें बच्चों, मैंने आपको पिछली बेसिक में बताया हुआ है, जो बच्चे अभी घूम फिर के यहाँ टपके होंगे या आए होंगे, उनसे मेरा निवेदन है, रिक्वेस्ट है कि आप जाएं इसके पहले का वीडियोस देखें, वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है पूरा, आप लाइन से देखें तो सारा चीज़ आपको समझ, सिस्टम, पूरा सिस्टम समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> होगा ये। अच्छा, एक आप कंप्लेंट है आप लोगों से, आप लोग ना शेयर भी नहीं कर रहे हैं, लाइक भी नहीं कर रहे हैं, आ रहे हैं, देख रहे हैं और कमेंट करके चले जा रहे हैं। प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो। मैं कह रहा हूँ कि जितना ज़्यादा ग्रोथ करेगा चैनल उतना ज़्यादा मैं वीडियोस डालूंगा। एक एक वीडियो अगर आधा आधा एक एक घंटे का डेली डालूंगा तो आपको कोर्स क्या कंप्लीट कराऊंगा मैं। फिर चाहते हैं ना कोर्स जल्दी कंप्लीट हो, उसके लिए आपको शेयर करना पड़ेगा। इतना सा रिक्वेस्ट है आप लोगों से, ठीक है। तो देखिए <clears throat> क्यू चार्ज जैसे ही सी से कनेक्ट होगा तो क्या होता है कि जब एक चार्ज चार्ज पार्टिकल होता है तो उसके पास जब अनचार्ज पार्टिकल मतलब एक आवेशित अगर कण है तो दूसरा अनावेशित कण है, तो जब दोनों को पास में लाया जाता है तो आवेशों का वितरण होता है, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन कितना होता है डिपेंड किस पे करता है, वो दोनों बॉडी पे करता है। अगर दोनों के दोनों बॉडी एक जैसे हैं तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन सेम होगा, ठीक। तो हमने तो पहले ही कह दिया भैया कि सी ए बी सी तीनों के तीनों क्या आइडेंटिकल है। जब तीनों आइडेंटिकल है तो जो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, जो क्यू था वो क्यू बाई टू और क्यू बाई टू दोनों में सेपरेशन होगा, मतलब बराबर डिस्ट्रीब्यूशन होगा। मतलब इस पर चार्ज क्यू था तो अब वो चार्ज हो जाएगा क्यू बाई टू और इस पर भी चार्ज क्या हो जाएगा, क्यू बाई टू हो जाएगा। बात समझ में आ गई इतनी सी बात। तो अब मान लो कि इस पर जो चार्ज आ गया है वो आ गया क्यू बाई टू, इस पर जो चार्ज आ गया वो क्यू बाई टू, लेकिन इस पर जो चार्ज है वो क्यू है। अच्छा, इन सबको मिलाने वाली जो रेखा थी उसका जो डिस्टेंस कितना था, आर लिए थे, याद है ना, उसको क्या लिए थे, आर। तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना होगा, आर बाई टू, तो इसके बीच का भी डिस्टेंस कितना हो जाएगा, आर बाई टू हो जाएगा। होपफुली यहाँ तक समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब इसके बाद मैं निकालूंगा कि सी कितने बल का अनुभव कर रहा है, तो ए भी इस पे बल आरोपित कर रहा होगा तो बी भी इस पे बल आरोपित करेगा, दोनों के दोनों बल आरोपित कर रहे हैं, दोनों के दोनों एक इस दिशा में लगा रहा, दूसरा इस दिशा में लगा रहा, ठीक है ना। तो उस कंडीशंस में, अच्छा डायरेक्शंस के लिए तो और भी बहुत सारा कॉन्सेप्ट मैं बताऊंगा, प्रेजेंटली ऐसे सोचें तो ए और सी के बीच लगने वाला, तो उसको मैं लिखूंगा A C along to A to C, तो ये हो जाएगा nine into ten to the power nine, और क्यू वन के जगह पे लिखूंगा क्यू बाई टू Q two के जगह पे लिखूंगा Q by two, दोनों का डिस्टेंस चल रहा R by two का होल स्क्वायर। समझ में आ गया ना यहाँ तक? चलिए एक step, nine into ten to the power nine cube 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 square, two two four, R square four, ये कट गया। तो एफ ए सी का वैल्यू कितना निकला, nine into ten to the power nine Q square by R square. इसको छोड़ देंगे अपन। ये कौन सा बल लगा, ये वाला बल। कौन सा बल, ये बल था एफ ए सी। यहाँ पे एक और बल लगेगा एफ बी सी, तो एफ एफ बी सी निकालूंगा। तो एफ बी सी के लिए nine into ten to the power nine, इन दोनों का चार्ज, इसका चार्ज क्या चल रहा है क्यू बाई टू, इसका चार्ज क्या चल रहा है क्यू, दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना आर बाई टू का स्क्वायर। तो होगा क्या, nine into ten to the power nine, ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर, यहाँ पे टू और यहाँ पे होगा आर स्क्वायर बाई फोर। ये कट गया तो दो बचेगा, दो ऊपर चला जाएगा। तो एफ बी सी का जो वैल्यू निकला है उस दो को मैं बाहर रख लेता हूँ या क्यू के साथ दे दो आप, ठीक है। तो nine into ten to the power nine two Q square by होगा आर स्क्वायर. ये एफ बी सी का वैल्यू आ गया, इन दोनों के बीच लगने वाला बल, ठीक। अब दोनों बल निकल गया तो सी कितने बल का अनुभव करेगा, अब नेट सी कितने बल का अनुभव करेगा वो निकाल रहा हूं मैं। तो सी जो कुल बल का अनुभव करेगा तो ये होगा एफ नेट। सबसे पहले दोनों में से आपको यहाँ पे ये देखना पड़ेगा दोनों में से ज़्यादा बल कौन लगा रहा, दोनों में से ज़्यादा बल कौन लगा रहा, कैसे पता चलेगा? इनके परिमाण को ध्यान दे, इनके मैग्नीट्यूड पे ध्यान दे। इनका मैग्नीट्यूड देखो, nine nine into into ten to the power nine nine, Q square Q square R square R square, लेकिन दो एक्स्ट्रा इसके पास, ये दुगना है ऊपर, इसलिए क्या दुगना मतलब ज़्यादा बल कौन लगा रहा होगा बी सी, ज़्यादा बल कौन लगा रहा होगा बी सी। तो यहाँ पे क्या लिखूंगा F B C minus F A C. अगर आपसे कोई पूछे कि यह माइनस क्यों लगा है, तो हम बोल रहे हैं कि बी सी ऐसे बल लगा रहा था, ए सी ऐसे बल लगा रहा था। कहने का मतलब मैं बीच में खड़ा हूँ, कोई वहां से 20 न्यूटन का फोर्स लगा रहा, कोई यहाँ से 10 न्यूटन का फोर्स लगा रहा, मैं किधर रहूँगा, यहीं रहूँगा कि इधर जाऊँगा कि इधर जाऊँगा, बताओ। ऑब्वियसली 20 न्यूटन है तो 10 न्यूटन को धक्का मारते मारते इधर लेके चला जाएगा, मतलब मैं फ्रेम से बाहर हो जाऊँगा। क्लियर है मेरी बात? तो इस कंडीशन में माइनस लगा यहाँ पे, तो इस पूरे का जो वैल्यू था वो कितना था, nine into ten to the power nine, two Q square by क्या चल रहा है R square, two Q square by क्या चल रहा है आर स्क्वायर, ठीक है। और माइनस इसका वैल्यू कितना चल रहा था, nine into ten to the power nine Q square by R square. दोनों में देख सकते हो कुछ कॉमन है, दोनों में कुछ कॉमन है, दोनों में जो कॉमन है वो क्या है, Nine into ten to the power nine Q square by R, इसको अंदर बचेगा टू और माइनस वन, इसका टू बचेगा, ये पूरा चला गया इसलिए माइनस वन। तो फिर जब माइनस कर दोगे आप ना, जब पूरा माइनस कर दोगे आप तो आपके पास क्या बचेगा, मैं आपको कहाँ बता दूँ, यहाँ बता दे रहा हूँ। जब पूरा चला गया तो F net is equal to, तो यहाँ पे बचा nine into ten to the power nine Q square by R square, ये इतना बचा लास्ट। इसका वैल्यू क्या था, ये किसका मान था, याद रखो ये किसका मान था, ये तो इसका ही मान था जो थोड़ी देर पहले निकाले थे, मतलब इसके जगह पे ये दिखा, तो इसमें जो बल लगेगा एफ नेट जो टोटल फोर्स लगेगा वो कितना लग जाएगा, तो एफ नेट जो टोटल फोर्स लगेगा वो two into ten to the power five लगेगा। समझ में आ गया? अच्छे से देखें, एक बार समझ में आया, रिवाइंड करके देखें, रिपीट करके देखें, बार बार देखें, फिर भी समझ में नहीं आता कमेंट कर दें, मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा लेके, ठीक है। तो पॉज करके अच्छे से नोट करें, फिर अपन आगे चलते हैं। होपफुली इससे पहले वाला क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। जब इससे पहले वाला क्वेश्चन अगर आपको क्लियर हो गया ना, तो अब थोड़ा सा क्वेश्चन, थोड़ा सिंपल सा एक क्वेश्चन और दे रहा हूँ, ठीक है। मान लो यहाँ पे ना कोई आयन है, दो पॉजिटिव आयन्स है, दो पॉजिटिव आयन्स है, ठीक है। इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो फाइव ऑमस्ट्रॉन्ग है, कितना, फाइव ऑमस्ट्रॉन्ग है, और इस वजह से इनके बीच जो फोर्स लग रहा है three point seven into ten to the power minus nine newton का फोर्स लग रहा है, ठीक, three point seven into ten to the power minus nine newton का फोर्स लग रहा है। मैं क्या कह रहा हूँ कि मैं क्या कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि मेरे पास दो पॉजिटिव आयन्स हैं, दो पॉजिटिव आयन को जब आपस में रखेंगे दू, कुछ दूर पे, मतलब दो धनावेशित कणों को जब आपस में रखेंगे कुछ दूरी पे, तो दोनों के बीच में एक प्रतिकर्षण बल लगेगा। कितना प्रतिकर्षण बल लग रहा, three point seven into ten to the power minus nine newton, ठीक। चलो बहुत बढ़िया। इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस उसको अपन लग के रखें पाँच आर्मस्ट्रॉन्ग। आर्मस्ट्रॉन्ग पहली बार सुन रहे होंगे, ऑब्वियसली कि आप सुन रहे होंगे, अगर कंफ्यूजन है तो बेसिक स्टार्ट होने वाला है इलेवेंथ का, आप अटेंड करें, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि ये जो इलेक्ट्रॉन मिस करेगा, मतलब how many electron missing, कितने इलेक्ट्रॉनों को खो देगा, कितने इलेक्ट्रॉनों को खो देगा, ये आपको लिखना है। देखो तो पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव है मतलब क्या, ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन की कमी है। जब एक दूसरे के कुछ डिस्टेंस पर रखेंगे तो फोर्स लगेगा, फोर्स लगेगा मतलब क्या होगा, रिपल करेगा, रिपल करेगा मतलब लॉस होगा। तो कितने इलेक्ट्रॉन वो मिस कर दिए होंगे वो निकालना आपको, बहुत सिंपल है। पॉज करें, सोचें, नहीं बन रहा फिर मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। चलिए ट्राई करते हैं।
फोर्स का formula F is equal to nine into ten to the power nine, ठीक, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे क्या चलता, क्यू वन क्यू टू और नीचे क्या चलता, आर स्क्वायर, है ना, जाना पहचाना, पढ़े हैं यार अपन इसको काफ़ी दिन से पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे F is equal to nine into ten to the power nine, Q one के जगह पे मैं क्या लिखा, क्यू, क्योंकि एक जैसे आयंस है और चार्ज दोनों पे सेम है। आर का वैल्यू अब अच्छे समझना कि आर क्या है, अच्छे समझें, आर क्या है, वो फाइव आर्मस्ट्रॉन्ग है। तो जो फाइव होता है आर्मस्ट्रॉन्ग का मतलब दस की घात माइनस दस metre, one angstrom is equal to ten to the power minus ten metre, एक आर्मस्ट्रॉन्ग बराबर होता है दस की घात माइनस दस मीटर, याद रखेंगे आप। तो इसको जब ला के रख दूंगा five into ten to the power minus ten का स्क्वायर, तो ये F is equal to nine into ten to the power nine, ये क्यू स्क्वायर हो जाएगा फाइव और ten to the power minus ten का होल स्क्वायर, और इस एफ, एफ का वैल्यू गिवन है three point seven into ten to the power minus nine. तो अगर मैं क्यू का वैल्यू निकालता हूँ, अगर यहाँ से क्यू का वैल्यू निकालता हूँ तो थ्री पॉइंट सेवन इंटू दस की घात माइनस नौ ये पूरा ऊपर जाएगा, तो क्या होगा, फाइव का स्क्वायर करूंगा तो ट्वेंटी फाइव, इसका करेंगे तो ten to the power minus twenty हो जाएगा, ये दोनों इसके डिनोमिनेटर में आएगा तो nine into ten to the power nine हो गया, यहां तक आ गया। अब इस पूरे को सॉल्व करना है, इस पूरे को सॉल्व करेंगे, इस पूरे को सॉल्व करेंगे तो आपका जो वैल्यू आएगा वो आएगा ten point two eight ten to the power minus thirty eight, approximation values है, ठीक है। आप सॉल्व करके देख लेना, मुझे याद है इसलिए मैंने लिख दिया। अगर Q का वैल्यू निकालेंगे ना तो ये रूट लग जाएगा, ठीक, तो Q का वैल्यू कितना आ जाएगा three point two into ten to the power minus nineteen coulomb. कितना आ गया, three point two into ten to the power minus nineteen coulomb. अब यहां तक आने के बाद निकालना क्या है, तो सोचो कि जब हम लोगों ने बेसिक पढ़ा था तब मैंने कहा था कि कितने, how many define depend करता नंबर्स, कितने आदमी थे, तीन आदमी थे, तीन क्या था, नंबर था ना, देखे ना मूवी, कितने आदमी थे, तीन आदमी थे, तीन क्या था, नंबर था ना। तो यहाँ पे बोले कितने इलेक्ट्रॉनों का क्या होगा आदान प्रदान या खो देगा, how many electrons, तो क्या होगा, उस नंबर्स को निकालना है। तो मतलब समझ में आया कि नंबर निकालना है, तो अकॉर्डिंग टू क्वांटाइजेशंस पढ़े हैं ना, अकॉर्डिंग टू क्वांटाइजेशन पढ़े हैं अपन, आवेशों के क्वांटीकरण अनुसार, आवेश के क्वांटीकरण क्या होता है? Q is equal to plus minus N E, N is equal to Q by E। Q का value 3.2 into ten to the power minus nineteen coulomb, E का value 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb, काट दो दो क्योंकि 32 बाई सिक्सटीन, तो कितना हो जाएगा एन का वैल्यू 2। तो कितने इलेक्ट्रॉन मिस कर देगा वो, कितने इलेक्ट्रॉन मिस कर देगा, दो इलेक्ट्रॉनों को वो मिस कर देगा। होपफुली ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आएगा। पॉज करें, अच्छे से नोट कर लें, फिर अपन आगे चलते हैं। ओके, जो अब जो क्वेश्चन दे रहा हूँ थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, आपको ये भी समझ में आना चाहिए कि कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस बनाते कैसे, ठीक है। मैं आपको समझाता हूँ सिस्टम, फिर आप सोचिएगा, फिर निकालने का ट्राई कीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन ये है कि कोई पॉजिटिव आयन है जिसपे Q2 charge है और इसके सराउंडिंग ना एक सर्कुलर पाथ है, सराउंडिंग क्या सर्कुलर पाथ है, जहां पे एक minus Q one charge R radius के इस पाथ में घूम रहा है, ऐसे करके। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन सिंपल है। क्वेश्चन सिंपल क्या है कि सेंटर पे क्या है, एक प्लस क्यू टू चार्ज है, ठीक, और आर रेडियस के एक सर्कुलर पाथ में एक माइनस क्यू वन का जो आयन है, जो चार्ज है, वो क्या कर रहा है, सराउंडिंग रोटेट कर रहा है, घूम रहा है, घूर्णन कर रहा है, ठीक। यहाँ पे केंद्र में एक प्लस क्यू टू आवेश है, उस प्लस क्यू आवेश के से आर दूरी पर एक वृत्त बना हुआ है, ठीक है। इस वृत्त के चारों ओर एक ऋणात्मक आयन जो है वो घूर्णन कर रहा है, ठीक है। अगर घूर्णन कर रहा होगा ना, तो अगर कोई भी चीज़ रोटेट करता है, रेवुलेट करता है, तो उसमें टाइम पीरियड निकालता है। नहीं पता होगा तो डिस्क्रिप्शन में जाना, मेरे पास बताया हुआ इसमें होगा, यूट्यूब में मिल जाएगा आपको मेरे चैनल्स में। तो क्या निकालना पता है कि वो रेवुलेशन जो लगा रहा है, टाइम पीरियड जो है उसका टाइम पीरियड आपको निकालना है। क्या निकालना है? देन अच्छा, इस पार्टिकल का मास भी गिवन है अपने को स्मॉल एम, क्या गिवन है, small m. Then find out the time period, time period of revolutions. क्या निकालने बोलना है? ऋणात्मक आवेश के, ऋणात्मक, थोड़ा देख लेना भैया, ऋणात्मक आवेश के घूर्णन के लिए आवर्त काल की गणना कीजिए।
समझ में आ गया ना क्या निकालना है? अगर वो रोटेट कर रहा है तो उसका टाइम पीरियड आपको निकालना है कैपिटल टी। क्या निकालना है? कैपिटल टी निकालना है। चलिए ट्राई कीजिए, आप ट्राई कीजिए, अगर नहीं बनता तो फिर मैं तो हूँ आपका दोस्त बताने के लिए। हो गया? चलिए आप इसको पॉज करके ट्राई कर लीजिएगा, मैं बता देता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, चाहे वो ग्रेविटेशनल फोर्स हो, चाहे वो इलेक्ट्रिकल फोर्स हो, चाहे वो न्यूक्लियर फोर्स हो, कोई भी फोर्स हो, अगर कोई भी किसी के सराउंडिंग अगर घूमता है ना, वो डिपेंड करता। अगर मान लो कि सन के सराउंडिंग अगर प्लेनेट्स घूमते हैं तो मतलब सूर्य के चारों अगर चारों साइड अगर गति, ग्रह अगर गति करते हैं तो उनके बीच गुरुत्वाकर्षण बल लगता है। एक आवेश के दूसरी साइड दूसरे आवेश अगर घूमता है तो उसमें कूलाम का बल लगता है। ठीक है, गुरुत्वाकर्षण यहाँ पे क्यों नहीं लेते? क्योंकि जो गुरुत्वाकर्षण मैंने वेरिएशन बता चुका है, ग्रेविटेशन फोर्स जो होता है वो सिर्फ अट्रैक्टिव नेचर का होता है, मतलब आकर्षण बल को प्रदर्शित करता है, जबकि कूलम्ब फोर्स रिपल्टिव और अट्रैक्टिव दोनों फोर्सेस को रिप्रेजेंट करता है। और यहाँ पे वो अट्रैक्टिव को डिफाइन कर रहा है, तो यहाँ पे अपन क्या लगाएंगे, चार्ज जहाँ पे आ गया वहाँ पे अपन कूलम्ब फोर्स लगाते हैं। ठीक है, क्यों लगाते हैं उसका भी रीजन अपन लोगों ने बहुत अच्छे से डिटेल्स में डिस्कस किया है, लिमिटेशंस ऑफ में भी बात की है उसमें। ठीक है, तो देखें ये इसके सराउंडिंग अगर घूम रहा होगा ना तो उस पर एक बल लग रहा होगा। एक बल कौन लगा रहा होगा? एक बल इन दोनों आवेशों के बीच लगेगा, जिसको बोलते हैं force act between in the condition of equilibrium, एक समान रूप से गति करने के लिए फोर्स एक्ट बिटवीन टू आयंस, दोनों आयनों के बीच लगने वाला बल इज इक्वल टू, कोई भी चीज अगर किसी के सराउंडिंग घूमता, मेरी छोटी सी टिप्स आप हमेशा याद रख लें, कोई भी चीज अगर किसी के सराउंडिंग लगता है और एक फोर्स डिपेंड करता है उनके बॉडी के नेचर पे कि वो कैसे हैं, लेकिन एक फोर्स हमेशा लगेगा, that is called by centripetal force. क्या बोलते हैं उसको? सेंट्रीपिटल फोर्स। क्या बोलते हैं उसको? सेंट्रीपिटल फोर्स, अभिकेंद्रीय बल, अभिकेंद्रीय बल। जानते हैं इसके बारे में डिटेल्स में? नहीं जानते, मैकेनिक्स अवेलेबल है, आप जरूर जाके देखें, इसके बारे में बहुत अच्छे से डिस्कस किया है मैंने। चलिए, दो आयनों के बीच लगने वाला बल, यार ये जो बल होता है इसी को तो अपन क्या बोलते हैं? कूलम्ब फोर्स बोलते हैं। ये कौन सा फोर्स है? कूलम्ब्स फोर्स है। तो कूलम्ब फोर्स का फार्मूला क्या होता है? कूलम्ब फोर्स का फार्मूला होता है one upon four pi epsilon naught, इसको मैं कूलम्ब लिख लिया, ELECTRIC FORCE लिख लिया और इसको सेंट्रीपिटल फोर्स। तो one upon four pi epsilon naught Q one फिर Q2, दोनों के बीच का distance R square, centripetal force m mass, then the speed मान लेता हूँ v है, v m v square by the radius of the circular path, m v square by r. यहाँ तक क्लियर है? टेंशन लेने की जरूरत नहीं, v नहीं दिया कोई दिक्कत नहीं, हम उसको चेंज कर देंगे बाद में। तो यहाँ देख रहे हैं कि कुछ चेंज हो रहा है, आर आर कट गया, सिर्फ v का वैल्यू निकालूंगा तो m इधर आ जाएगा, तो v square का जो वैल्यू आया वो आया है one upon four pi epsilon naught Q one Q two, M इधर आ गया तो ये m हो गया, दो आर में से एक आर कट गया तो एक आर बच गया, ये v का वैल्यू है। या और अच्छे सॉल्व करें तो v is equal to root one upon four pi epsilon naught Q one Q two by M R. ये इसकी स्पीड आ गई, किस स्पीड से वो क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, ये उसकी स्पीड को मेंशन कर सकते हैं, स्पीड को अपन इजिली निकाल सकते हैं, ठीक। लेकिन अपने को निकालना है टाइम पीरियड, क्या निकालना है, टाइम पीरियड। अच्छा आप बताओ टाइम पीरियड, इलेवन तो पास होके ही आया ना, टाइम पीरियड बताइए, नहीं पता। टाइम पीरियड आवर्तकाल, किसी कण द्वारा, किसी कण द्वारा किसी वृत्तीय पथ में एक चक्कर लगाने में लगा समय, नहीं समझ में, एक ग्राउंड है, सिंपल एक ग्राउंड है, ठीक, मैं खड़ा हूँ, ठीक, मैंने स्टॉप वॉच स्टार्ट किया, दौड़ा दौड़ा घूमते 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 फिर वहीं तक आ गया, जितना टाइम लगा दस मिनट लगा, वो मेरा टाइम पीरियड है, ठीक। रोटेशन कितना, एक रोटेशन, टाइम जितना भी लगे। बात समझ में आ गया? इंग्लिश में क्या होगा, हिंदी वर्जन समझ में आ गया? किसी कण द्वारा या किसी पिंड द्वारा किसी वृत्तीय पथ में एक चक्कर लगाने में लगा समय, उसका आवर्तकाल कहलाता है। लेकिन इसके लिए इंग्लिश में the time taken to a particle, the time taken to a particle complete one revolutions, complete one revolutions, this time is called, this time period is called time period, या this time, this taken time is called time period. Clear? अच्छे से पहले ही पढ़ चुके हैं, पर कोई दिक्कत नहीं। तो मुझे क्या निकालना है, टाइम पीरियड निकालना है। तो टाइम पीरियड निकालने के लिए टाइम किस पे डिपेंड करता है, स्पीड पे। अब मान लो कि वो सर्कुलर पथ है, मैं आराम से चल रहा हूँ तो टाइम बढ़ेगा, मैं स्पीड दौड़ रहा हूँ तो टाइम और कम होगा, और स्पीड दौड़ रहा हूँ तो टाइम और कम होगा। तो डिपेंड किस पे कर रहा है, स्पीड पे। तो अगर मुझे स्पीड दिया तो मैं टाइम निकाल सकता हूँ, स्पीड से टाइम निकाला जा सकता है। अगर मेरे पास क्या दिया है, स्पीड है, तो स्पीड से मैं क्या निकाल सकता हूँ, टाइम। चाल, चाल से क्या निकाल सकता हूँ, समय। तो स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, speed is equal to distance by time, मतलब चाल बराबर दूरी बटे समय। चाल v, दूरी कितना दूरी तय करेगा, यहां से घूम के यहां तक आएगा तो कितना दूरी तय करेगा, तो यहां से चल के यहां तक जब वापस आएगा, it is called by circumference. क्या बोलते हैं इसको, परिधि। एक चक्कर अगर पूरा लगा दिया ना, तो जो the outer measurement of a circle, the outer measurement of a circle is called circumference. किसी वृत्त के बाहरी माप को उसकी परिधि कहते हैं। यहां से स्टार्ट हुआ मापते हुए फिर यहां आ गया तो उसको परिधि कहते हैं। तो सरकमफेरेंस कितना होगा, टू पाई लेकिन साथ में रेडियस अगर आर है तो आर, टाइम कितना लिया टी, टी इधर चला गया तो टू पाई आर वी, ये आंसर हो सकता था, लेकिन वी का वैल्यू तो क्वेश्चन में गिवन नहीं था, तो वी का वैल्यू लाके रख दो, वी का वैल्यू लाके रख देंगे टू पाई आर, वी का value one upon four pi epsilon naught Q one Q two by M R. यहाँ तक बात समझ में आ गया। अब थोड़ा सा सॉल्व अगर कर देते हैं ना अपन, ये पलट के अगर ऊपर जाएगा तो टू पाई आर पलट के अगर ऊपर जाएगा, ठीक है, कहाँ जाएगा, ऊपर तक जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा four pi epsilon naught M R by Q one Q two. तो टी इज इक्वल टू, जब इसको अंदर लेके जाओगे ना तो दो का होगा चार, कभी भी स्क्वायर से फोर आता तो बाहर आता कि टू, तो टू अंदर जाके क्या होगा फोर, तो वो फोर और फोर क्या होगा सिक्सटीन, पाई अंदर जाके पाई स्क्वायर हो जाएगा, ऑलरेडी पाई तो पाई क्यूब, आर अंदर जाके आर स्क्वायर हो जाएगा, एक और आर एप्सिलॉन जैसे कि वैसे एक और आर तो R cube M Q one Q two, मतलब ये उसका टाइम पीरियड है। कितना निकला time period, T is equal to root sixteen pi cube epsilon naught R cube M by Q one Q two, ये इसका टाइम पीरियड निकला। ठीक है, बहुत बड़ा क्वेश्चन थोड़ी था, सिंपल क्वेश्चन था। होपफुली आप इसको भी समझ गए होंगे। सारे क्वेश्चन आसान है, ठीक है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं आपके साथ हूँ, ठीक, और आप मेरे साथ हैं, सब मिलके कमाल करेंगे इस बार। ठीक है, पॉज करें, नोट करें। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भी बहुत आसान क्वेश्चन है, सोचें कैसे बनेगा। देखिए, मान लीजिए यहाँ पे कोई चार्ज कोई चार्ज है जिसका वैल्यू कैपिटल क्यू है, मतलब कोई बॉडी है जिसपे कैपिटल क्यू चार्ज्ड है, ठीक, मतलब कोई वस्तु है, कोई पिंड है या कोई आयन है जिस पर आवेश की मात्रा क्यू है। इसको दो भागों में बांटा जाता है, मान लो Q1 और Q2 भागों में बांटा जाता है। तो इन दोनों के बीच लगने वाले अधिकतम बल की गणना करना है। जब इनको दो अलग अलग, अच्छा दो इक्वल पार्ट में होगा जरूरी नहीं है, अलग अलग सेपरेशन में भी हो सकता है। तो अगर अलग अलग सेपरेशन में या Q1 Q2 जैसे भी आपको डिवाइड करना कर दीजिए और ये बताइए कि इनके बीच अधिकतम बल कितना लगेगा। तो अधिकतम बल के लिए प्रतिबंध कितना, मतलब अधिकतम फोर्स कैसे निकाल सकते हैं, अधिकतम बल लगने के लिए इन आवेशों की मात्रा कितनी होनी चाहिए। बात को फिर से समझते हैं, थोड़ा अच्छे समझते हैं, मैं फिर से बता रहा हूँ। एक ऑब्जेक्ट है, ठीक, जिसपे कितना चार्ज है, क्यू चार्ज है। अब इसको दो पार्टिकल में अलग अलग कर दिए, ठीक है, क्यू, अब देखो कितने तरीके से अलग कर सकते हैं, मैं आपको कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर यहाँ पे क्यू चार्ज है, इसको दो पार्ट में तोड़ रहे हैं, तो एक हो सकता है क्यू बाई टू और क्यू बाई टू, दोनों जुड़ेगा तो क्यू हो जाएगा। एक और अगर तोड़ सकता हूँ तो मैं क्या लिख सकता हूँ, क्यू और क्यू बाई फोर और थ्री क्यू बाई फोर, ठीक है, तो ये दो अलग अलग पार्ट हो गए, अलग अलग हो रहे हैं ना, बात समझ में आ रहा ना। तो ऐसे बहुत तरीके से इसको तोड़ सकते हैं, बहुत तरीके से तोड़ सकते हैं। तो आपसे ये पूछ रहा है कि ऐसे किन दो खंडों में तोड़ें, ऐसे कैसे दो पार्ट में तोड़े कि इनके बीच मैक्सिमम फोर्स लगे। अभी मैक्सिमम लगेगा कि अभी लगेगा कि और भी बहुत सारे पार्टीशन होंगे, कब मैक्सिमम लगेगा। तोड़ने के लिए तो और ऐसे तोड़ सकते हैं अपन, क्या लिख सकते हैं, cube by eight, seven cube by eight, और भी बहुत सारे तरीके से तोड़ सकता है। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि अगर कोई चार्ज पार्टिकल, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है, ध्यान समझें, कोई चार्ज पार्टिकल इस पर चार्ज इतना दिया क्यूब, अब उसको दो पार्ट तोड़ रहे हैं, आप कैसे तोड़ेंगे कि मैक्स फोर्स जो है मैक्सिमम लगे। ठीक, आप क्या अकड़म बकड़म करेंगे, अकड़म बकड़म सॉल्व करेंगे इसको। तो सॉल्व करने का तरीका क्या है, आप ट्राई करें, फिर मैं बताता हूँ आपको, एक बार ज़रूर ट्राई करें, ठीक है। चलिए मैं बता ही दे रहा हूँ, सुन लें आप। <clears throat> मान लो कि जो Q charge था उसको दो पार्टीशन Q1 और Q2 की है, Q1 और Q2 की। तो जो Q2 का वैल्यू होगा वो क्या हो जाएगा, क्यूब माइनस Q1, ठीक हो गया। इन दोनों के बीच जो फोर्स लगेगा, फोर्स, ठीक है, तो यहाँ पे निकालना क्या था पता है, चलो आप तो समझ ही गए ना, force between Q1 and Q2, ठीक है, Q1 व Q2 के बीच लगने वाला बल F is equal to कितना होता है, फोर्स का फार्मूला क्या है, पढ़े है ना अपन फोर्स का formula, one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square, ठीक, बहुत बढ़िया। तो ये आ गया। तो अगर वैल्यूज को अगर मैं पुट कर देता हूँ, one upon four pi epsilon naught, Q one तो जैसे के वैसे चल रहा है, लेकिन Q2 का वैल्यू चेंज है, क्या है, cube minus Q one, Q two का वैल्यू ला के रख दिया और नीचे क्या चल रहा है, आर स्क्वायर, ठीक, यहाँ तक आ गया। अगर आपने मेरा बेसिक इलेवेंथ अटेंड किया होगा, नहीं भी किया तो कोई दिक्कत नहीं, अभी नया सीरीज आजकल में स्टार्ट होने वाला है, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं विद्याकुल में तो पूरा का पूरा सीरीज आने वाला और लाइव क्लासेस के साथ, ठीक है, अगर जो इलेवेंथ के बच्चे हैं, और हम तो आईआईटी को तो टच कर रही हैं इस बार, है ना, तो वहाँ पे भी आप देख सकते हैं, दोनों जगह पे आप कहीं पे भी आप देख सकते हैं, लेकिन ज़्यादा कहीं पहले वहाँ आएगा फिर रिलीज यहाँ पे होगा। तो आपको पता हो कोई भी चीज़ मैक्सिमम कब होगा, मतलब force to be maximum, force F to be maximum, बल F अधिकतम होगा यदि df by चार्ज यहाँ पे दोनों वेरी कर रहा है, लेकिन ये कांस्टेंट है। ये क्या है? कांस्टेंट है। क्यों कांस्टेंट है? किसी को भी जोड़ो वो क्यू ही आएगा, सब में चार्ज क्यू कांस्टेंट है, किसी को भी, लेकिन ये वेरी कर रहा है, देखो हर जगह पे चेंज हो रहा है। तो वेरिएबल यहाँ पे क्या चल रहा है? क्यू वन, तो डी क्यू वन का वैल्यू क्या होगा? जीरो के बराबर आना चाहिए। क्या आप इस चीज़ को जानते हैं? नहीं जानते हैं, पहली बार देख रहे हैं तो घबराने की जरूरत नहीं, मेरे बेसिक क्लासेस में है इसके बारे में और बहुत डिटेल्स में मैंने इसके बारे में चर्चा किया हुआ है, तो आप एक बार जरूर देख लें, ठीक है। चलिए अब इसका value d by d Q one, F को मैं सेपरेट करूंगा, बाहर निकालूंगा, zero, d by d Q one, F का जो कंप्लीट वैल्यू है वो क्या है? One upon four pi epsilon naught Q one cube minus Q one by R square, और यहाँ पे आ रहा जीरो। तो बच्चों आपको पता होना चाहिए कांस्टेंट और वेरिएबल किसको बोलते हैं, चर और अचर या नियत किसको बोलते हैं। चर उसको बोलते हैं जो अपना मान बदलता रहता है, ठीक है। वेरिएबल उसको बोलते हैं जो अपना वैल्यू चेंज करता रहता है। कांस्टेंट किसको बोलते हैं? जो अपना वैल्यू चेंज नहीं करता, ठीक है। अचर ये तो एक fix value nine to ten to power nine बाहर आ गया, जो कांस्टेंट है वो बाहर। आर स्क्वायर डिस्टेंस है, वो तो डिस्टेंस खत्म ही नहीं होगा ना, वो तो फिक्स रहेगा, तो ये भी बाहर आ गया। तो d by d Q one, इसको अगर अंदर लेके मल्टीप्लाई कर दूंगा, Q one cube minus Q one का होल स्क्वायर बराबर जीरो, ठीक। अब ये पूरा टर्म को मैं जीरो के पास भेज के जीरो कर दूंगा, तो d Q one Q one cube minus Q one का स्क्वायर, ये इसके पास आएगा। डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, बेसिक में अटेंड है, अटेंड करें, होगा Q one cube d Q one Q one square. इसमें ये कांस्टेंट है, ये बाहर आ गया, तो सिर्फ क्यू वन का करेंगे तो आएगा वन, इसका करेंगे तो टू फ्रंट पे आएगा तो क्यू वन, तो क्यू इज इक्वल टू कितना होगा? टू क्यू वन। मतलब क्यू वन का वैल्यू कितना होगा? क्यू बाई टू। मतलब ए अगर क्यू बाई टू आया तो उसका वैल्यू अगर यहाँ पे लाके रखते हो तो इसका वैल्यू भी कितना आएगा? क्यू बाई टू। मतलब क्या समझ में आया? मतलब ये है कि अगर दो एक चार्ज है, उसको अगर अपन क्या करना चाहते हैं कि उन दोनों को एक चार्ज, मैं आपको सिंपल से बता रहा हूँ, मेरे पास एक बड़ा सा गोला है, ठीक, इस गोले में से मैं इस गोले को काट के दो अलग अलग गोले बनाना चाहता हूँ और दोनों को क्या करना चाहता हूँ, टकराना चाहता हूँ। तो ज़्यादा बल, ज़्यादा फोर्स कब लगेगा? एक को इतना छोटा सा और एक को इतना बड़ा करूँगा तो, मतलब इतना बड़ा बॉल था, कट किया, छोटा सा एक बना दिया और एक उतने बड़े रखा, फोर्स लगेगा क्या नहीं? फोर्स लगने के लिए जरूरी कि दोनों का क्या होना चाहिए, चार्ज क्वांटिटी सेम होनी चाहिए। अगर क्यू चार्ज था तो इसमें मैक्सिमम फोर्स लगने के लिए जो सेपरेशन होना चाहिए था इसका आधा आधा होना चाहिए था।
ठीक है। अगर मान लो इसके पास 20 कूलम का आवेश है, कितने कूलम का चार्ज है, अगर 20 कूलम का चार्ज है तो इसको सेपरेशन करने के बाद 10-10 कूलम का अगर दो चार्ज आएंगे ना, तब जाके वो मैक्सिमम फोर्स लगाएगा। अगर मान लो ये 15 कूलम हो गया और ये 5 कूलम हो गया तो ये मैक्सिमम लगाएगा, जरूरी नहीं है। अगर मान लो कि ये 18 कूलम हो गया और ये 2 कूलम हो गया तो मैक्सिमम फोर्स लगाएगा, जरूरी नहीं है। मेरे ख्याल से आपको ये पूरी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब इसी के बाद, इसी के तुरंत बाद मैं एनसीईआरटी के बहुत सारे क्वेश्चन बता रहा हूँ, इसको फटाक से नोट करें। फिर एनसीईआरटी के बहुत सारे क्वेश्चन बता रहा हूँ, उसके बाद मैं कुछ क्वेश्चन जो आईआईटी और neet में लास्ट से आ चुके हैं उन क्वेश्चंस को बता रहा हूँ। सीरीज को कंप्लीट करते हैं, ओके, फटाक से नोट करें।